Hello students, welcome to the channel Gyapan Academy. Students, आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ फिजिक्स का चैप्टर वन, जिसका नाम है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन। स्टूडेंट्स, ये जो वीडियो है और ये जो चैप्टर है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आपको इसको पढ़ने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो शुरू करते हैं। प्रकाश का परावर्तन पढ़ने से पहले हम पढ़ लें कि प्रकाश होता क्या है। स्टूडेंट्स, आप हमारे इस वीडियो को देख पा रहे हैं, आप अपने आसपास की अनेक प्रकार की वस्तुओं को देख पा रहे हैं। क्यों देख पा रहे हैं? क्योंकि आपके चारों तरफ लाइट प्रेजेंट है, इसलिए आप अपने आसपास की वस्तुओं को देख पा रहे हैं। अगर प्रकाश नहीं होता तो आप नहीं देख पाते। तो प्रकाश वह माध्यम है जिसकी सहायता से हम अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं। तो चलिए हम इसका उत्तर लिख देते हैं। प्रकाश, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं लाइट, प्रकाश एक प्रकार की बातें हैं। तो मैंने इसका डिफिनेशन लिख दिया है कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये है कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा कैसे है? तो मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। आप आपको जब भूख लगती है तो आप एनर्जी के फॉर्म में क्या लेते हैं? आप एनर्जी के फॉर्म में भोजन को लेते हैं। बिल्कुल उसी तरह प्रकाश एनर्जी प्रोवाइड करता है और वो एनर्जी हमारे आँखों में संवेदना उत्पन्न करती है, जिसकी सहायता से हम अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पाते हैं। अब हम पढ़ेंगे प्रकाश के स्रोत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सोर्स ऑफ लाइट। प्रकाश के प्रकाश का स्रोत। प्रकाश का स्रोत क्या है? वे वस्तुएं जिनसे प्रकाश निकलता है उसे हम बोलते हैं प्रकाश का स्रोत, जैसे कि सूर्य, तारे, मोमबत्ती, बल्ब, दिया इत्यादि। इस एग्जाम्पल को भी मैं लिख लेती हूँ, सूर्य इत्यादि।
Students, आप सभी एग्जाम्पल को देख पा रहे हैं। इनमें से कुछ प्रकाश के स्रोत जैसे कि सूर्य और तारे प्राकृतिक हैं और कुछ प्रकाश के स्रोत जैसे कि बल्ब और मोमबत्ती मानव निर्मित है। इसीलिए हम प्रकाश के स्रोत को दो खंडों में बांटेंगे। पहला प्राकृतिक प्रकाश स्रोत और दूसरा कृत्रिम प्रकाश स्रोत। प्राकृतिक प्रकाश स्रोत को इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट और कृत्रिम प्रकाश स्रोत को बोलते हैं हिंदी इंग्लिश में आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ लाइट। अब सवाल ये है कि प्राकृतिक प्रकाश स्रोत नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट क्या है? तो वे प्रकाश स्रोत जो प्रकृति द्वारा बना हो, जो गॉड द्वारा बना हो, उसे बोलते हैं प्राकृतिक प्रकाश स्रोत, जैसे कि सूर्य और तारे इत्यादि। सूर्य, तारे इत्यादि। दूसरा है कृत्रिम प्रकाश स्रोत। ये क्या है? वे प्रकाश स्रोत जो मानव द्वारा बना हो, जो बनावटी हो, जो झूठा हो और जिसको इंसान ने बनाया है, उसे बोलते हैं कृत्रिम प्रकाश स्रोत, जैसे कि बल्ब, मोमबत्ती, दिया। इसको भी लिख देती हूँ, बल्ब। अब यहाँ पर आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब हम दो टॉपिक और पढ़ेंगे, प्रदीप्त वस्तुएं और अप्रदीप्त वस्तुएं। तो मैं लिख देती हूँ प्रदीप्त वस्तुएं और दूसरा अप्रदीप्त वस्तुएं। अब यहाँ पर सवाल ये है कि प्रदीप्त वस्तुएं क्या हैं? तो वे वस्तुएं जिनको अपना खुद का लाइट होता है उसे हम बोलते हैं प्रदीप्त वस्तुएं। इसका एग्जाम्पल क्या होगा?
एग्जाम्पल लिखने से पहले मैं आपको बता दूं कि सभी प्राकृतिक प्रकाश स्रोत और कृत्रिम प्रकाश स्रोत प्रदीप्त वस्तुएं होती हैं, लेकिन सभी प्रदीप्त वस्तुएं प्राकृतिक प्रकाश स्रोत और कृत्रिम प्रकाश स्रोत नहीं हो सकती। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल में लिख सकते हैं कि सूर्य, तारे, बल्ब, मोमबत्ती, दिया इत्यादि। अब दूसरा है अप्रदीप्त वस्तुएं। वे वस्तुएं जिनको अपना खुद का लाइट नहीं होता है उसे बोलते हैं हम अप्रदीप्त वस्तुएं, जैसे कि ईंट, पत्थर, किताब, कलम, लकड़ी आदि। इसको भी लिख लेते हैं एग्जाम्पल में, ईंट। अब यहाँ पर आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम समझेंगे कि हम किसी भी वस्तुओं को कैसे देख पाते हैं। Students, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि एक बच्चा एक कमरे के अंदर खड़ा है और वो अपनी आसपास की वस्तुओं को देख पा रहा है। मान लीजिए उसके सामने टेबल रखा है और वो टेबल को देख पा रहा है। कैसे देख पा रहा है? क्योंकि उस कमरे के अंदर एक बल्ब जल रहा है और उस बल्ब से प्रकाश निकलकर उस टेबल पर गिर रहा है और उस टेबल से टकराकर उस बच्चे के आंख तक जा रहा है, इसीलिए वो बच्चा उस टेबल को देख पा रहा है। अब ये जो बल्ब है उसको हम क्या-क्या बोल सकते हैं? उसको बोल सकते हैं प्रकाश का स्रोत, उसको बोल सकते हैं कृत्रिम प्रकाश का स्रोत और उसको बोल सकते हैं प्रदीप्त वस्तुएं। और ये जो टेबल है उसको बोल सकते हैं हम अप्रदीप्त वस्तुएं। तो यहाँ पर आपका क्लियर हो गया ना कि जब कोई प्रकाश किरण किसी वस्तु से टकराकर हमारी आंख तक पहुंचती है तभी हम उस वस्तु को देख पाते हैं। अब हम पढ़ेंगे प्रकाश के कुछ स्पेशल पॉइंट्स के बारे में। तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ प्रकाश के कुछ मुख्य बिंदु। पहला है कि प्रकाश सरल।
है। पहला जो स्पेशल पॉइंट्स है वो ये है कि प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करती है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में चलती है। आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं घर पर। आप एक सीधा पाइप लीजिए और एक तरफ से दूसरे तरफ देखिए, आपको दिखाई देगा? बिल्कुल दिखाई देगा। लेकिन आप यू टाइप का पाइप लेंगे तब आप एक तरफ से दूसरी तरफ देखेंगे तो आपको दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। इससे ये प्रूफ होता है कि प्रकाश सीधी रेखा में चलती है। अब जो दूसरा स्पेशल पॉइंट है वो ये है कि प्रकाश कहते हैं, प्रकाश के सरल रेखीय पथ को किरण कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब प्रकाश सीधी रेखा में चलती है तो उस रास्ते को, उस पथ को हम लोग क्या बोलते हैं? किरण बोलते हैं। मतलब जो प्रकाश है, मान लीजिए ये सीधी रेखा में चल रही है तो इस रास्ते को हम क्या बोलते हैं? किरण बोलते हैं। दूसरा अगला है स्पेशल पॉइंट, वो ये है कि बहुत सारे किरणों के समूह कहते हैं। अब हम लिखेंगे किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं।
होती हैं। मैं यहाँ पर लिख दी हूँ कि किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं। पहला अपसारी किरण पुंज, दूसरा अभिसारी किरण पुंज और तीसरा है समांतर किरण पुंज। अब हम तीनों को एक साथ एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। पहला है अपसारी किरण पुंज। इस प्रकार के किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु स्रोत से निकलकर फैलती चली जाती हैं। अगर हम इस इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझें, एग्जाम्पल नंबर वन लिखा है, इस प्रकार की किरणें, इस प्रकार के किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु स्रोत से, मतलब कोई बिंदु है उस बिंदु स्रोत से निकलकर फैलती चली जाती है, मतलब इस बिंदु स्रोत से निकलकर फैलती चली जाती है कुछ इस तरह। तो इस प्रकार के किरण पुंज को बोलते हैं हम अपसारी किरण पुंज। दूसरा है अभिसारी किरण पुंज। अगर इसको एग्जाम्पल में देखें, एग्जाम्पल नंबर टू, तो बोल रहा है इस प्रकार के किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु पर आकर मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है। मतलब बहुत सारी किरण पुंज है, बहुत सारी किरण पुंज है जो एक बिंदु पर आकर मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है कुछ इस तरह से। तो हम इस किरण पुंज को बोलेंगे अभिसारी किरण पुंज। तीसरा है एग्जाम्पल नंबर थ्री, समांतर किरण पुंज। इस प्रकार के किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक दूसरे के समानांतर समांतर होती हैं। ये एक दूसरे के बिल्कुल समाना समांतर होती हैं, एक दूसरे के समांतर। तो इस प्रकार के किरण पुंज को हम बोलेंगे समांतर किरण पुंज। तो यहाँ क्लियर हो गया। अब आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, तब हम आगे बढ़ेंगे। सो Students, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Students, ये ना सोचे कि ये जो चैप्टर है ये इतना ही में कंप्लीट हो गया है। अभी इस चैप्टर में बहुत कुछ अभी बाकी है जो आपको आने वाले वीडियो में पढ़ने को मिलेंगे। So thanks for watching.